तो हेलो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम लोग बनाएंगे पैन फ्राई चिकन मोमोस बनाएंगे। तो इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेके लास्ट तक देखते रहिए, आप लोगों को एक एक इंग्रेडिएंट बताते जाऊंगा मैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने कुछ स्प्रिंग ऑनियन लिया है, जिसको हम लोग प्याज के पत्ते भी बोलते हैं। तो इसको भी इसी तरह से आपको चॉप करना है, ठीक है। वैसे मैंने यहाँ पे कोरिएंडर लिया है, जिसको हम लोग बोलते हैं हरा धनिया, ठीक है। तो उसको भी इसी तरह से आपको चॉप कर लेना है। यहाँ पे जो भी चीज़ है ना, हम लोग पहले कटिंग करके दिखा रहे हैं आपको, ताकि आपको भी समझ में आ जाए कि कौन सा कटिंग किस तरह से करना है। तो यहाँ पे मैंने वैसे जिंजर लिया है, जिंजर को भी इस तरह से जुलेन करके इसको आप ये चॉप करूँगा मैं। इसी तरह से आपको भी चॉप करना है। तो वैसे ही मैंने यहाँ पे एक रेड कैप्सिकम लिया है, रेड कैप्सिकम को भी इस तरह से जुलेन कटिंग करके इसको बारीक चॉप कर लेना है। मैंने थोड़े काट के मैंने यहाँ पे रेड कैप्सिकम लिया है। और यहाँ पे मैंने मैदा है ना, हाफ के जी मैदा लिया है और इसे पानी मैंने यहाँ पे डाला है। जैसा आप लोग रोटी घर में बनाते हो ना, वैसे आपको इसका डो बनाना है। रोटी का जैसे डो बनाते हो ना, वैसे ही डो बनाना है। याद रखिए, जब भी डो बनाओगे ना आप, ज़्यादा गिला भी नहीं रहना है, ज़्यादा घट भी नहीं रहना है डो, ठीक है। तो एक मीडियम साइज़ के डो बना के रखना है। तो अभी इसको हम लोग बीस मिनट के लिए बाहर रख देंगे। अब यहाँ पे हम लोग का जो भी मिक्सर है ना, उसको रेडी करेंगे। तो यहाँ पे मैंने तीन सौ ग्राम कीमा चिकन लिया है। उसके बाद मैंने यहाँ पे कैप्सिकम डाला है। कैप्सिकम मैंने डाला है पंद्रह ग्राम रेड कैप्सिकम। वैसे मैं यहाँ पे जिंजर भी डालूँगा, जिंजर आपको डालना है ट्वेल्व ग्राम। वैसे यहाँ पे हरा धनिया आपको दस ग्राम डालना है। तो यहाँ पे मैंने स्प्रिंग ऑनियन है ना, स्प्रिंग ऑनियन को मैंने यहाँ पे डाला है ट्वेंटी ग्राम। वैसे यहाँ पे मैंने चॉप किया हुआ जो अनियन है ना, उसको भी मैंने यहाँ पे डाला है फोर्टी ग्राम। तो आपको भी इसी तरह से डालना है इसमें। तो यहाँ पे मैंने वाइट पेपर का इस्तेमाल किया है। वाइट पेपर आपको वन टेबल स्पून डालना है। वैसे चिकन ब्रॉथ पाउडर आपको यहाँ पे वन टेबल स्पून डालना है। तो यहाँ पे सॉल्ट डालने डालना है टेस्ट अनुसार, आप जितना सॉल्ट डालोगे आपका टेस्ट का अनुसार से सॉल्ट डालना है। वैसे मैंने यहाँ पे रेड चिली फ्लेक्स भी डाला है वन टेबल स्पून। ये बहुत ही स्पाइसी था, थोड़ा मैंने कम ही डाला है यहाँ पे। और उसके बाद हम लोग इसको मिक्स करेंगे, इस तरह से मिक्स कर देंगे।
उसके बाद यहाँ पे हम लोग ऑयल रहता है ना, जो फ्रेश ऑयल, फ्रेश ऑयल यहाँ पे हम हम लोग को डालना है, फोर टेबल स्पून डालना है। अभी सोचोगे ऑयल क्यों डाला, तो ऑयल डालने से ये है ना थोड़ा जूसीपन होता है, जूसी होता है मोमो। जब भी आप खाओगे ना तो जूसीपन निकलता है उसमें से, ठीक है। तो इसलिए मैंने ऑयल यहाँ पे डाला है ताकि ये जूसी रहे। उसके बाद हमने जो पेड़ा बनाया था ना, जो उसका मैदे का पेड़ा बनाया था ना जो डो, उसको हम लोग इस तरह से फैला के इस तरह से साइज़ का कटिंग करना है। याद रखिए फ्रेंड, आप ये डो को है ना मैक्सिमम आपको 20 मिनट तक सोक करके रखना है, ठीक है, ताकि ये थोड़ा सा नरम हो जाए और अच्छा से बन जाए। तो इसी तरह से आपको लंबा करना है। लंबा करके आपको इस तरह से एक छोटे छोटे पीस का एक आकार देना होता है। इस तरह से कटिंग करना है। जब भी आप ये है ना एक पीस है ना मैक्सिमम आपको पंद्रह ग्राम रहना चाहिए। ये मैदे का जो डो है ना उसका पंद्रह ग्राम होना चाहिए। तो इस तरह से आपको बेलना है। अगर आपको इस तरह से बेलना नहीं आता है तो जैसे आप रोटी बनाते हो ना उसी तरह से बेलना है, ठीक है। तो आप देख सकते हो आपको इतना ही बड़ा ये एक, एक साइज़, इतनी साइज़ देना है। देख लीजिए आप, इतनी साइज़ का बनाना है आपको इसका रोटी, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे जो मोमो का मिक्सर है, होता है ना, उसको यहाँ पे ऐसे ऐसे डालेंगे और साइड में फोल्ड करके इस तरह से बीच में से आगे बढ़ा के इस तरह साइड साइड में आपको फोल्ड करना है। आपको शायद समझ में नहीं आया होगा, फिर मैं यहाँ पे वीडियो को है ना थोड़ा सा और एक बना के और दो बना के दिखाऊंगा ताकि आपको ईजीली समझ में आ जाए, ठीक है। तो इस तरह से आपको लेना है और साइड में इस तरह से आपको फोल्ड करना और साइड साइड का इस तरह से आपको लपेट लेना है। तो जो भी आप लप, इस, इस तरह से लपेटोगे ना तो ये लॉक हो जाएगा, ठीक है। तो जो भी मिक्सर है ना तो बाहर नहीं निकलेगा। देखिए कितना अच्छा बना है, तो आप भी ट्राई करो, डेफिनेटली आपको आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से अंदर डाला और साइड साइड में से इस तरह से आपको फोल्ड करना है, इसी तरह से आपको फोल्ड करना है। ये देखिए फ्रेंड कितना अच्छे से बन चुका है हम लोग का जो मोमोज है ना, बहुत अच्छा बन चुका है। देखिए कितना अच्छा बन बन चुका है। तो आपको भी इसी तरह से रेडी करना है। तो हम लोग यहाँ पे बन के पूरा रेडी है। अभी हम लोग है ना इसको स्टीम करेंगे। यहाँ याद रखिए फ्रेंड, मैंने यहाँ पे है ना स्टीम किया हुआ क्लिप्स है ना उसको मैंने शूट करने एक्चुअली मैं भूल गया था, ठीक है। तो यहाँ पे आपको दिखाऊंगा कि इसको कितना कितना टाइम तक बॉईल करना है, मैं बताऊंगा आपको। तो आपको इस तरह से पानी उबलते आप पानी में इस तरह से आपको ढक्कन लगा के मैक्सिमम दस मिनट तक आपको स्टीम करना है। याद रखिए दस दस मिनट तक, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग का वो क्लिप मैंने शूट नहीं कर पाया, उसके लिए क्षमा चाहता हूँ मैं। तो यहाँ पे हमने एक नॉन स्टिक लिया है। नॉन स्टिक में हमने वन टेबल स्पून ऑयल डाला है। उसके बाद जो हमने मोमो को है ना स्टीम किया था ना, तो यहाँ पे डाल देंगे। अभी इसको हम लोग पेंट करेंगे।
इस तरह से तो धीरे धीरे से चलाएंगे और यहाँ पे स्पून से इस तरह से आप, आपको डिस्टेंस देना है, ठीक है, ताकि ये ना चिपके। अभी देख सकते हो हम लोग का जो पैन फ्राई मोमोज का जो कलर है ना आने लग गया है इस तरह से। तो आपको ये नीचे की तरफ है ना वहीं पे आपको थोड़ा रेड करना है। और ये मोमोज है ना खाने में तो इतना टेस्टी होता है, आप ज़रूर ट्राई कीजिए इसे, ठीक है। तो हम लोग का ये ऑलमोस्ट रेडी हो चुका है। अभी हम लोग ये प्लेट में निकाल के इसको प्लेटिंग करेंगे अच्छे से। तो आप देख सकते हो कितना अच्छे से प्लेटिंग हो चुका है। तो फ्रेंड वीडियो को लाइक एंड चैनल को Subscribe करना मत भूलिए। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।
मोमो अच्छा है, बहुत अच्छा है। एवं लाइक एंड Subscribe कीजिए।